देखो, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पेपर को निकालना सिर्फ नॉलेज का गेम नहीं है, it's a matter of skill कि आप अपनी नॉलेज को कितने अच्छे से वहाँ पे अप्लाई कर पाते हो। और ये मैं आपको सिखाता हूँ डेली बेसिस पे, आज भी सिखाऊंगा। अब वो कोई भी पेपर उठा लो, आईआईटी जेई का उठा लो, नीट उठा लो, या फिर यूपीएससी का पेपर उठा लो, जैसे कि हमने आज उठाया है cds का ऑफ 2024, या यूपीएससी का कोई भी पेपर, सीएपीएफ, एनडीए, सीएससी, कोई भी, या फिर किसी स्टेट सिविल सर्विसेज का पेपर उठाओ, हर किसी में आपको उस कला में निपुण होना पड़ेगा अपनी नॉलेज के साथ साथ। पढ़ना तो है ही, पढ़ तो पूरी दुनिया रही है, मगर उस नॉलेज को कैसे अप्लाई करना है और किस चीज को किस तरीके से पढ़ना है, ये आपको पेपर को देख के सीखने को मिलता है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस रिट पिटीशन के अकॉर्डिंगली फेमस वर्डिक्ट दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि राइट टू प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट है। ये हर बच्चा जानता है, मुझे ये बात पता है, इसलिए मुझे इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगेन, आप में से ये बात कौन नहीं जानता कि forty second constitutional amendment act and likewise with respect to forty second, forty fourth constitutional amendment act are equally important. क्या मुझे आपको ये बताने की जरूरत है कि यूपीएससी मल्टीपल टाइम इन दोनों कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट पे क्वेश्चन पूछ चुका है? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन जिसे कहते हैं उस पर क्वेश्चन क्यों नहीं आएगा? आप खुद सोच के देखो। अब वो आपसे ये बोल रहा है कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू कौन सी चीजों को इंसर्ट किया गया प्रियम्बल में। घुमा घुमा के घुमा घुमा के आपसे एक ही तरीके का क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। इसीलिए मैं कहता हूं कि जब आप अपने नोट्स बनाते हो ना, वो इतने तगड़े नोट्स होना चाहिए, क्वेश्चन देखते ही आंसर छूटना चाहिए। तो देखो, हम लोगों ने जब प्रियम्बल को पढ़ा था तो हमने क्या देखा था, वहां ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के बारे में देखा था। बार बार मैं आपको ये कहता हूं कि प्रियम्बल को मुझे बोल के सुनाओ, उसका कारण है हर साल एक क्वेश्चन फिक्स है प्रियम्बल पे पूछा जाएगा। पूछेंगे क्या, कितना टफ बना के पूछेंगे ये हमको नहीं पता होता। जैसे इसमें पूछा बड़ा ही सिंपल सा कि फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू कौन कौन सी चीजों को ऐड किया गया। अब देखो होता क्या है, कंफ्यूजन क्यों होता है। जब आप इस तरीके से ऐसे डायग्रामेटिक फॉर्म में नहीं पढ़ते हो ना, तो आप कंफ्यूज आ जाते हो कि यार ये ऊपर पड़ा था या नीचे पड़ा था, क्योंकि आपको ये डायग्राम याद आता है एग्जाम में बैठ के। ये सब शब्द जो है वो तो दिमाग से स्लिप हो जाते हैं। हम हर एस्पिरेंट एक जैसा ही है, मगर अगर आपने इस तरीके से पढ़ा है कि हाँ ऊपर था एक एरो निकला हुआ था सोशलिस्ट सेक्युलर, जो भी आपने नोट्स बनाए, ये मेरे नोट्स हैं, ठीक है, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं अगर आपने इसका यूज़ किया है तो, वरना आपके नोट्स भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे इंटीग्रिटी वाला पॉइंट, तो जैसे ही उसे ये इमेज याद आएगी एग्जाम में बैठे कि हाँ यार एक एरो निकला था, यहाँ पे दो वर्ड थे और ये ऊपर दो वर्ड थे, मतलब ये तो स्टार्टिंग वाले थे तो सॉवरिन सोशलिस्ट सेक्युलर वाले होंगे, और नीचे ये आखिरी वाला फ्रेटर्निटी में था। समझ रहे हो क्या बात को? जैसे ही आपको ये ध्यान आया आप तुरंत इस पे आ जाओगे, आप तुरंत यहाँ पे इंटीग्रिटी को ढूँढने लग जाओगे, आपको इंटीग्रिटी मिल जाएगा। और आपको साथ ही साथ ये लिबर्टी एक्सप्रेशन बिलीफ बोलोगे यार ये क्या फर्जी बात बोल रहा है, आप इसको लगाओगे और आंसर को मार्क करके आगे बढ़ जाओगे। समझ रहे हो बात को? ये होता है तरीका पढ़ने का। अगला question, as per the state list under seventh schedule of the constitution of India, the states have jurisdiction, states have jurisdiction over agricultural land in connection with which of the following subjects. अब ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये बहुत टफ लग रहा होगा आपको, है ना, वो क्वेश्चन टफ है भी, मगर उसको अगर पढ़ने का तरीका सही है तो वो क्वेश्चन आसान बन सकता है। मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर बताने नहीं आया हूं, वो तो आप किसी भी चैनल पे जाके, किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाके देख सकते हो। मैं तो आपको ये सिखाने आया हूं कि टफ से टफ क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। देखो अब यहाँ पे बोल रहा है कि एग्रीकल्चरल इनकम पे टैक्सेस, फिर वो बोल रहा है सक्सेशन ऑफ एग्रीकल्चर लैंड जो होता है उस पर जो ड्यूटीज होती हैं वो, समझ गए ना क्वेश्चन तो कि स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आता है, स्टेट का जुरिस्डिक्शन है, और फिर estate duty in respect of agriculture land. आपको पता है कि ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको टफ लग रहा है ये इसलिए टफ लग रहा है और इसलिए पूछा गया है आपसे क्योंकि एक तरीके का एक्सेप्शन है। ये जो आपको एस्टेट ड्यूटी अभी लग रहा होगा ना देख के कि यार कितना टफ है, क्या होता है ये एस्टेट ड्यूटी, ये सक्सेशन करेंगे तो कौन लेगा इसकी ड्यूटी, कैसे पता करेंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो हम लोगों ने जब इंडियन इकोनॉमी को पढ़ा था तो वहां पे सेंटर और स्टेट के टैक्सेस के डिस्ट्रीब्यूशन को करा पढ़ा था, ठीक है। अब देखो वैसे तो मैं आपको हजारों टैक्स बता सकता हूं कि इसको यहाँ पे याद रखो, मगर हम लोगों ने हर आर्टिकल के आगे कुछ स्पेसिफिक टैक्सेस को ही पढ़ा है, बस, उसके अलावा नहीं पढ़ा। अगर आप साफ तौर पे देखोगे तो मैंने आपको स्पेसिफिकली यहां लिख के बताया था मेजर टैक्सेस ऑफ सेंटर, जिसमें एस्टेट ड्यूटी के आगे मैंने बताया था कि एक्सेप्शन है एक्सेप्ट एग्रीकल्चर। यहां पे सक्सेशन ड्यूटी में भी एक्सेप्ट एग्रीकल्चर।
उसी के नीचे फिर आपको वापस से मैंने लिख के दे दिया था मेजर टैक्सेस ऑफ स्टेट्स में कि किस तरीके से एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्सेस स्टेट लेगा, सक्सेशन पे और एस्टेट ड्यूटी पे। आसान भाषा में समझाना चाहूं तो सिर्फ इस लाइन से उठा के उन्होंने उस क्वेश्चन को फ्रेम कर दिया। तो यहां पे आपके पढ़ने का तरीका सही होना चाहिए, समझ पा रहे हो? और ये जो मैंने आपको अभी Mind Maps दिखाए ना, आप Telegram Channel पे जाके देखो, ये ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन आया उसके बाद ये Mind Map बन गया और मैंने आपको दिखा दिया। आप देखो कि ये आठ महीने पुराना Mind Map है, एट मंथ्स। तो इसका मतलब मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं, मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि एक स्टैटिक टॉपिक है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, और उसको पढ़ने का अगर तरीका सही होता तो इस क्वेश्चन को भी आप सही कर पाते। अगला question, seventh edition of Indian Ocean Conference. अगर न्यूज़पेपर मेरे साथ पढ़ते हो, ऑस्ट्रेलिया पर्थ आपको पता होता। Then to, ये जो पर्टिकुलर चीजें हैं इसमें अगर आप भूल रहे हो चीजों को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल दिक्कत नहीं है, भूल जाओ। कॉन्सेप्ट याद रखो, एग्जाम निकालने से मतलब है कॉन्सेप्ट के थ्रू एग्जाम निकल जाएगी और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके थ्रू भी एग्जाम निकल जाएगी। अगला क्वेश्चन देखो, majority of the students, majority वहां पे फट गए होंगे कि भैया ये क्या क्वेश्चन है, पॉलिटिकल आइडिया दे दिए, थिंकर दे दिए, मेजॉरिटी। अब मजे की बात देखो, मजे की बात यह है कि मैंने आप लोगों के साथ में कई दिन पुराना है, आप जाके देखना अभी, don't believe in my words, believe in my work by seeing by yourself. अभी के अभी आप जाके देखना, मैंने आप लोगों के साथ में एक यूट्यूब शॉर्ट शेयर किया था जहां पे मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया था एक मिनट में, सिर्फ एक मिनट में, एक मिनट में मैंने आपको बताया था कि ये जो ह्यूमन डिग्निटी होती है आर्टिकल 21 के अंतर्गत, जो right to live with human dignity है, इस ह्यूमन डिग्निटी को इमैनुअल कांट ने किस तरीके से डिफाइन किया है। उसने बोला है कि ह्यूमन बींग्स जो है उसको ऑब्जेक्ट्स की तरह ट्रीट मत करो, उसकी जो वैल्यू है वो अनमोल है, उसकी कोई प्राइस नहीं लगाई जा सकती। ये क्वेश्चन कहां से उठाया है? ये पॉलिटिकल साइंस क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी से पॉइंट उठाया हुआ है। तो मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं, अगर आपने ढंग से पढ़ा है, अब एग्जाम होने के पहले ही पढ़ा ना हमने ये, तो ऐसा तो है नहीं कि हमको सपने आ रहे हैं कि ये क्वेश्चन आने वाले हैं। तो अगर हम इनको पढ़ पा रहे हैं तो इसका मतलब हम सही पढ़ रहे हैं और एग्जाम वाले भी सही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ये टफ क्वेश्चन नहीं है। तो आसान भाषा में इसका हो जाएगा इमैनुअल कांट। अब स्वराज अगर आपको शब्द दिखेगा तो मुझे सोच के बताओ कि आप वहां पे किसका नाम ढूंढने लग जाओगे, समझ पा रहे हो? और अगर आपने इन दोनों पॉइंट को क्रैक कर लिया तो आपने इस क्वेश्चन को क्रैक कर लिया, answer would be C. Question को क्रैक करना is just not about gaining knowledge, reading so many books. It's about the style, it's about the pattern how you are reading it. ठीक है, खैर।
अगला क्वेश्चन, अब ये जो अगला क्वेश्चन है इसका आंसर तो मुझे अभी नहीं पता है, मतलब कि ये जो बुक है, क्योंकि बुक हम लोग नहीं पढ़ते हैं ना, four stars of destiny and autobiography अगर मैं लगा के आता तो मैं शायद मेरे को जो मतलब लगता है क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहे थे सैम मैनेकशॉ, तो इसको लगा देता, है ना। तुक्का है मेरा ये, मतलब मुझे नहीं पता है ना, ऐसे ही लगा दिया हो तो मैंने। इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया है ऑपरेशन सर्वशक्ति। यूपीएससी ये क्वेश्चन नहीं पूछता है, है ना, ऐसे वाले ऑपरेशंस पे अभी तक तो, आगे का पता नहीं। बाकी जम्मू एंड कश्मीर, राजौरी और पूंछ सेक्टर में इसको लॉन्च किया गया था, है ना। अब देखो ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है इसको मैं और टफ बना के बताता हूं आपको। अब जैसे मैंने आपके सामने नाम ले दिया, आपने भी सुना, आप भी खुश हो गए, हाँ हाँ चलो राजौरी पूंछ बोला इसने, एक बार सुन लिया, आगे बढ़ गए। मैंने आप लोगों को कई बार, कई बार राजौरी और पूंछ सेक्टर की एलओसी के पास में जो आते हैं, कई बार आपको ये कहा है कि आप इसकी मैपिंग करो, आपको ये बात पता होना चाहिए कि एलओसी के पास में हमारे देश के कौन-कौन से मेजर डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। आपने अगर उस पर नहीं आज तक कमांड करी तो अभी आपकी गलती है। सोचो अब मैं मैपिंग का यहाँ पे क्वेश्चन बना दूं राजौरी पूंछ सेक्टर पे एलओसी पे, आपको लगेगा कि यार ये क्वेश्चन कैसे, ये ऑपरेशन सर्वशक्ति से क्वेश्चन बन गया, ठीक है। फिर देखो क्लीनेस्ट सिटी अवार्ड, सर, स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड किसको मिला, इंदौर सूरत, है ना। अब क्योंकि मैं खुद इंदौर से बिलोंग करता हूँ तो मुझे ये चीज़ आती है, फैक्चुअल क्वेश्चंस को मैं छोड़ता जा रहा हूँ, ठीक है। अगेन इससे लड्डू क्वेश्चन क्या होगा, आरसीईपी कितनी बार, और मैंने नहीं, मैं जानता हूं ये हर एस्पिरेंट पढ़ता है, ये क्वेश्चन सबने सही किया है कि इंडिया आरसीईपी से बाहर हो गया, उसको लगता था चाइना अपना माल डंप कर देगा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की तरफ से डेयरी प्रोडक्ट्स आके हमको हार्म करेंगे, सबको पता है। ये एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है आसियान और बाकी के मेंबर कंट्रीज के साथ में, बोथ वन एंड टू, सबको पता है, इसमें हमने कोई तीर नहीं मारा। अब देखो यहाँ पे शायद हम तीर मार सकते थे, बहुत से लोग इस क्वेश्चन में गलती करेंगे, आता सबको है, सबने पढ़ा है कि जम्मू कश्मीर में लिथियम के रिजर्व्स पाए गए हैं, सबने लिथियम ट्रायंगल के बारे में पढ़ा है, मगर वो आपसे पूछ रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसके साथ में अग्रीमेंट किया लिथियम एक्सप्लोरेशन और माइनिंग प्रोजेक्ट का, ये CURRENT AFFAIRS है। अब मजे की बात देखो कि जब हम लोगों ने लिथियम माइनिंग इन इंडिया के बारे में पढ़ा था, न सिर्फ हमने अर्जेंटीना के बारे में, बोलीविया के बारे में, चिली के बारे में पढ़ा, हमने इसकी एवरी निटी ग्रिटी को डिस्कस कर लिया था। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हमने डिस्कस ना करी हो, जैसे वाइट गोल्ड बोलते हैं क्या, है ना, इसमें कौन कौन से टॉप कंट्रीज़ हैं जहाँ पे इसके लार्जेस्ट रिजर्व्स पाए जाते हैं, कौन सा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, ठीक है, जैसे इसकी मेटल जो है इसकी क्या खूबियाँ हैं एक्सेट्रा, सबसे ज़्यादा रिजर्व, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन ये अलग क्यों है, ये देखा था। इस तरीके से अगर आपने इस चीज़ को पढ़ा होता तो बड़ी आसानी से आप इस क्वेश्चन को मार्क करके आगे बढ़ जाते, समझ लो। अब क्वेश्चन को अगर टफ बनाना होगा लिथियम पे तो इसके बहुत सारे आयाम हैं, मगर वो जितनी भी चीज़ें निकलेंगी वो निकलेंगी यहीं से।
हमको बस ये चीज़ पता रहती है। इसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का। अगेन हर कोई जानता है एससीओ के बारे में, इंडिया इसका परमानेंट मेंबर है। एक new international political economic fair order बनाने की कोशिश की जा रही है उसके थ्रू, हम सब जानते हैं। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे इन्होंने क्या पूछ लिया, ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव का, है ना। अब ये जो ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव है ये लगातार न्यूज़ में चलता जा रहा है, लगातार। अब जैसे देखो यहाँ पे हमने जब ग्रीन क्रेडिट स्कीम के बारे में पढ़ा था, हमने इस आर्टिकल को डिस्कस किया था, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम को, tree plantation, water, sustainable agriculture. एक तो ये जगह हो गई जहाँ से आपको याद रह सकता था, और दूसरी जगह हो गई जहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया है, वो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28। इस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 में जब हम पढ़ रहे थे तो हमने क्या देखा था, हमने देखा था ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के बारे में कि ये किसके द्वारा को होस्ट किया गया है, है ना। ये उससे हट के चीज़ बता रहा हूँ, मगर हमने यहाँ पे जो बेसिक टर्मिनोलॉजी होती है कि कौन कौन सी एट एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व हैं, ये सारी मल्टीपल टाइम पड़ी हुई है। तो अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान दे रहे हो तो ये क्वेश्चंस तो आपसे गलत होना ही नहीं चाहिए। अब जैसे ही आप इस क्वेश्चन पे वापस आओगे, आपको एक थर्ड पॉइंट लिखा हुआ दिखेगा जहाँ पे पता नहीं क्या बेतुकी बात लिखी हुई है कि केरोसिन ऑयल को सोलर पावर से रिड्यूस करेंगे, यूज्ड बाय रूरल पुअर, जो रूरल पुअर के द्वारा यूज़ किया जाता है, फर्जी बात, कभी ऐसा हमने पढ़ा ही नहीं, है ना। तो क्लाइमेट चेंज के रिस्पॉन्स में ये है, ये हर बच्चा सही लगाता, कॉमन सेंस की बात है। क्या ये प्लांटेशन को प्रमोट करेगा वेस्ट एंड रिवर कैचमेंट पे, ये एक देखने वाली बात थी। हालांकि ये भी एक जनरल पॉइंट है, कॉमन सेंस लगाऊं तो मैं दोनों पॉइंट सही होने चाहिए और थर्ड गलत ही होना चाहिए। ऐसी बातें कभी कोई स्कीम में नहीं की गई आज तक, किसी भी स्कीम में, इसको छोड़ो किसी भी स्कीम में, ठीक है। तो 1 and 2 would be the correct answer. अब जैसे एक और अतरंगी क्वेश्चन पे अगर मैं आपको लेके चलूँ, एटॉमिक क्लॉक, मल्टीपल टाइम मैं चिल्ला रहा हूँ, मतलब मैं 15 दिन से अभी भी चिल्ला रहा हूँ, आज भी अगले भी 15 दिन, कि एटॉमिक क्लॉक पढ़ के जाना सिविल सर्विसेज में पूछेंगे, पूछेंगे ही पूछेंगे। अब अगर एटॉमिक क्लॉक को पढ़ा होता तो वहां पे चिल्ला चिल्ला के बता रहा था मैं कि दो चीज़ों पे क्वेश्चन आएंगे। एक तो आएगा इसकी वर्किंग पे कि इसको यूज़ क्यों कर रहे हैं, इसकी प्रिसाइसनेस के कारण, प्रिसाइसनेस क्यों आती है, इस पे क्वेश्चन पूछेंगे। कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं नेविगेशन सैटेलाइट में, वो पूछेंगे। आपसे वो पूछेंगे कि इसमें हम कौन से मटेरियल को यूज़ करते हैं सबसे ज़्यादा, सीजियम को। फिर वो आपसे पूछेंगे कि हमने किस मटेरियल को यूज़ किया है, रूबिडियम। ये बेसिक क्वेश्चन आपसे 5 पूछेंगे, मल्टीपल टाइम बता चुका हूँ, इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करवा चुका हूँ। ये क्वेश्चन को हमने 4 दिन पहले सॉल्व किया था, जाके द हिंदू न्यूज़पेपर को खोल लेना, ये रहा उसका answer, resonant frequency of atom, ठीक है। तो कहने का ये मतलब है कि अगर आप सही ढंग से पढ़ोगे और जाके देखो, सिर्फ बातों पे विश्वास मत करो, साफ तौर पे आपको यहाँ पे आंसर्स लिखे हुए दिखेंगे, आपको सिर्फ आंख बंद करके मार्क करना है और आगे बढ़ना है, ठीक है। तो इस तरीके से जितने भी क्वेश्चंस हैं आप उनको Telegram Channel पे जाके सर्च करो, आपको सबके आंसर मिलेंगे। मैं तो आप लोगों के लिए धीरे-धीरे लाता ही जाऊंगा, मगर अभी के लिए इस पर्टिकुलर सेशन में हम इतने ही क्वेश्चंस को देखेंगे। That's it from my side for this particular question paper. Will meet you soon, till then keep shining, have a good day.